लास्ट लेक्चर में हमने सिंपल इंक लिस्स को स्टेडी किया था तो सिंपल इंक लिस्समें आपके पास वन्वे наוिडेशन होती है वन्वेर निविगेशन से मुराद यह है कि आपने front note means head note से आपने traversing start करनी है और last note तक आप जा सकते हैं last से आप front या first note की तरफ आप move नहीं कर सकते हैं इसमें सिरफ one way direction होती है one way navigation होती है जबके हमारे पास दूसरी category doubly link list की है यहने link list में second category doubly link list है जिसको हम two way navigation बोलते हैं ठीक है two way navigation से मुराद यह है कि आप किसी भी note से उसके next note या previous note पर आप अप्रोच कर सकते हैं traversing perform कर सकते हैं तो इस तरह से आपके पास जो doubly link list है उसकी हर note के पास दो addresses होते हैं एक previous note का और एक उससे next note का address होता है अगर आप doubly link list के नोड के structure को आप देखें तो आपके पास जो structure है उसमें तीन पार्ट होते हैं basically तीन पार्ट होते हैं दो link के लिए और एक data के लिए पहला जो link है वो previous note के लिए है और दूसरा link जो है वो next note के लिए है तो यह दोनों links जो हैं वो pointer होते हैं पॉइंटर के भिहाब पर हम addresses store करते हैं ठीक है और data portion में हम information place करते हैं इसी तरह से आपके पास जो note का structure हम अगर coding में लिखते हैं तो note के structure को हम इस तरह से write down कर सकते हैं struct node और data portion है फिर आपके पास दो आपके पास pointer variable हैं जिसके भिहाब पर आप link को यह addresses को store करेंगे ठीक है तो यहाँ पर हमने previous or next node के लिए previous or next pointer create की हैं अगर आप इस double link list को diagram में देखें तो आपके पास जो double link list है उसकी जो पहली node होती है उसकी left link part में हमेशा null होता है और जो last node होती है उसके right link part में हमेशा null होता है ठीक है और हल नोड के पास अगर in between कोई node है तो उससे previous node का address होता है उसके अंदर और उससे next node का address होता है उसके अंदर ठीक है तो जो link part है हमारे पास link one और link two उसमें हमारे पास previous node और next node का address होता है अगर इसको मजीद understand करना है तो हम इस diagram को देखते हैं, हमारे पास यहां पे तीन nodes है, double link list है, तीन nodes है, पहली node जो है, उसमें value 2 है, और दूसरी node के अंदर value 4 है, और तीसरी node में value 6 है, जो आपकी पहली node है, उसको हम start node, यह head node बोलते हैं, ठीक है, तो 2 इसमें आपके पास information part है यह वाला जहां पे null लिखा हुए, यह इसके previous part है, क्योंकि इससे previous one कोई node नहीं है, और अगर इससे next देखें तो इसके next पे 200 address वाली node है, तो 200 जो है address उसके right link पार्ट में place कर दिया गया है, तो लहादा इस first node को, first node से आप traverse कर सकते हैं, next node 200 की तरफ, अगर आप 200 की तरफ म यह अगर move करना चाबते हैं, तो इससे previous one hundred वाली node है, तो यहाँ पे उसके left link part में one hundred है, और इसके right link part में three hundred है, तो थ्री एंड़ से मराद उसके next node जो है, वो 300 node है, 300 address वाली node है, और अगर आप इस node को देखें, तो इसके previous node हैं, वो 200 address वाली node है, और इसके next में कोई node नहीं तो लेहादा यहाँ पर राइड लिंक पार्ट में और बहुत सब्सक्राइबें ज्सक्राइक टोगे तो डोगे नियुक्त से हमने के निंपली म,"- को इंप्लिमेंट किया था हम उसी program को से वैस करके डा डब्ली लिंक स्मझे से मॉड़ी करें दिशाय के लिए हम सिंपली लिंक लिए करेंगे विसके झान额 लाम है करेंगे खेरार तो यहाँ और दूसरा हमारे पास लाइट लिंग पार है लेफ्ट लिंक में हम उससे नोड से प्रीविपर्न नोड का अड्र震स कंटेन करने के लिए हम यूजlaws करेंगे और करन नोड के आगे जो forward यहां next node है right side पे जो node है उसका address contain करने लिए हम और लिंक यहां right link को हम use करेंगे ठीक है तो बाकी जितने भी functions हैं हमने उनको comment बना दिया और जो main function active रखे हैं वो create node और display list यह आपने डबली link list में node को किस तरह से create करना है और उस double link list को display किस तरह से करना है इन दो functions के उपर हम working करेंगे बाकी functions comment बना दियेगे ठीक है तो same as old जैसे हमने previously हमने simple link list को study किया था उसको implement किया था वही code है जस्ट हम इन दो functions पर काम करेंगे कि डबली link list में आपकी node किस तरह से create होती है और पूरी double link list किस तरह से display होगी तो node create करने के लिए मैंने आपको बताया था कि चार स्टेप आपने perform करने होते हैं पहला स्टेप यह होता है कि memory allocation memory allocation allocation और new node नहीं node के लिए आपने memory allocate करवानी है और उससे जो address मिलेगा उसको एक pointer में store करना है pointer हम पी यूज़ कर रहे हैं और memory allocate करवाने के लिए new keyword यूज़ करते हैं कितनी memory चाहिए node type ही चाहिए तो नोड यहां पर लिख देते हैं अब यह आपके पास पहला स्टेप perform हो गया है जिसमें हमने क्या किया है memory allocate करवाई है ठीक है तो दूसरा स्टेप आपके पास होता है लिए डेटा प्लेस करना सेकेंड स्टेप प्लेसिंग डेटा और इंफो इन न्यू नोड नई नोड में हम डेटा प्लेस करेंगे उसके लिए मैसिज ड्रॉ करेंगे एंटर एनि वैल्यो है for new होज न्यू नोड है अपने वैलु प्लेस करनी है जो इस के अनि कह लिए हम क्या करेंग है थाड स्टेप प्लेस मास्त यह होता है कि आपने ले से नल इन बोट कि करना है है दोटोफ नंभी हो के राइट लिंक पार्ट में आपने क्या प्लेस करना है नल प्लेस करना है तो यहां पर हम एरो हैट कम्प्लीट करते हैं अच्छे जी अब फोर्थ वान हमारे बाद जो स्टेप होता है वह यह होता है कि अग्जस्ट कि नूली क्रियेटिड नोड इन एक्जिस्टिंग लिंक लिस्ट अब हमने यह देखना है कि इस नोड को हमने अजस्ट करना है कि existing link list के अंदर अब यह करना है कि link list इस कर भी रही है कि नहीं तो उसको करने के लिए हम यह चक करते हैं कि head के पास नल तो नहीं है अगर head के पास नल है अगर head के पास नल है इसका मतलब यह है इसका मतलब यह है कि आपके head जो है अगर नल है तो इसका मतलब यह है कि head के पास कोई address नहीं है link list create नहीं हुई अभी तो आपने जो नई note create की है उसी को आपने पहली note बना देना है मेंज के हैड को हैसाइन करते हैड को सबस्क्रइब करें कि थीक है और साथ साथ हम यह भी काउंट करेंगे कि कि किपनी नचीरेट हो चुकी यह तो नचीएशन केबाद आप कांट में भी काemorते है चिक है हेड के लिए बना wildly hj यासाइन कर देते हैं मिनس के हैड उसी को लोकेट करेगा यह पहली नोड ऊसके बाद हैड नहीं नहीं होना क्यूं है यह क्यों है क्वेड के पास पहली नोड का अड्रेस होता है यहां तो आप last में note create करते हैं यह in between note create करते हैं तो अभी हम देख रहे हैं कि last में किस तरह से note को adjust किया जाता है existing link list में last पर आप किस तरह से नई note को जो के p हमने note create किये उसको adjust करने हैं तो उसके लिए if part अगर आपका execute नहीं होता means के condition false हो जाती है तो इसका मतला head के पास कोई न कोई address है और उस address के विहाब पर हम traversing perform करेंगे यानि forward move करेंगे last note पर approach करने के लिए तो last note पर approach करने के लिए हम head से start करते हैं head से हम address ले लेते हैं किसी temporary pointer में और उसको navigate करते हुए हम last note तक पहुंचेंगे जब आप last note पर पहुंचेंगे तो उस वक्त जो last note का जो नेम होगा वो temp होगा means के जो आपका temp है वो navigate करते करते last note पर पहुंच जाएगा इस तरह से आपके पास दो नाम होंगे दो नोड होंगी एक temp note और एक पी नोड आपने क्या करना है temp के साथ पी को attach करना और पी के साथ temp को attach करना क्योंकि previous note और next note के concept को यूज करना है तो हम navigation के लिए वाइल लोग यूज करेंगे temp के अगर तो right link part में नल नहीं है तो आपने क्या करना है उसको navigate करना है forward move करना है यानि टैम को अगली note पर send कर दें टैम को यह assign कर दें टैम का right link part इस तरह से क्या होगा कि लूप आपका बारबर चलेगा और उस वक्त तक चलेगा जब तक note के right link part में नल ना आजाए तो आपको पता है कि note के right link part में नल कब होता है note के right link part में नल उस वक्त होता है जब note last हो तो जैसे ही last note के right link part तो आपका साथ connection Just остав roommate करना क्यूंकि हमारे पास यह डभ़ी लिंक लिस्त है तो आपके पास जो लास्ट नोड है वो टैंप थी कहें इस पॉइंट पर टैंप इस ओन या एट लास्ट नोड ठीक है और नई पी पी आपके नहीं नोड है और लास्ट नोड जो है वह आपके टैम्प बन चुबी है तो आपने क्या करना है टैम्प के next part में right link part में p assign करते हैं ये राइट लिंक पार्ट में पी ये साइन करते हैं तो हम क्या करेंगे पी के Left Link Part में हम TEMPER Sign कर देंगे, क्लियर इस तरह से आपकी दोनों node आपस में Connect हो जाएंगे, और पी के Right Link Part में आप नल प्लेस कर चुके हैं, ठीक है, इसका मतलब यह पी जो है आपकी Last Note बन गई, वो जो TEMP है, वह सेकंड लास्ट नोड बन गई है ठीक इस तरह से आपका यह connection establish हो जाता है और यह आपका program यह आपका function complete हो जाता है ठीक है तो अब हम display की तरफ move करते हैं डिस्प्ले के लिए आपने सबसे पहले यह देखना है कि link list exist करती है कि नहीं तो link list को verify करने के लिए कि exist करती है कि नहीं आपको head को चेक करना है अगर तो head है इक्वल टू है अगर है अगर है नल है तो इसका मज़ा आप display में लिखते हैं अभी तो link list create नहीं की गई लिंक लिस्ट इस नॉट क्रिएट इट यट है ठीक है कि अधर्वाइस लिंक लिस्ट में address मजूद है head में यह लिंक लिस्ट करती है head में address मजूद है तो आप क्या करेंगे time को assign करेंगे head उसी तरह से जिस तरह से हमने traversing पहले पर लेकिन थोड़ा से चेंज हो गई यहां पर आप यह के आपने लास्स नोट का भी डैटा शो करना है तो आपने फस्ट नोट का आप किया करेंगे तो सी आउट करेंगे पहली परस्स नोट का फिलहाल डेटा शो करेंगे जैसी आपका लूप चलेगा तो आप नेक्स नोट का ट्रेस करने के बाद आप उसका डेटा भी शो करतेंगे इस तरह से आपके पास टेंप नविगेट करता जाएगा और नेक्स नोड पर अप्रोच करता जाएगा और उस नोड से आप डेटा पिक कर सकते हैं तो इस तरह से आपकी तमाम नोड डेटा को डिस्प्ले करते जाएंगे डिस्प्ले करने के बाद आप लाइन चेंज करते हैं और यहां डबली लिंक लिस्ट और यहां भी आप काउंट को डिस्प्ले करते हैं और एंडल ठीक है और फिर आप एक और अंडरलाइन भी एक शो करते हैं एक लाइन शो करते हैं न्यू लाइन इस तरह से डॉटे लाइन और फिर आप एंडल करें तो यह आपका डिस्प्ले फंक्शन भी कम्पलीट हो गया इसको सेव करते हैं कमपाइल करेंगे तीन एर रहे हैं चेक करते हैं कौन से यहां पर देखें जी आपके पास स्टेट्मेंट मिसिंग है सेमि कॉलन मेंस है अच्छा जी कंपाउंट हमारे पास इफ और यह हमारे पास प्रट पसक्राइब है चाहिए तो इस तरह से यह फंक्शन का ब्रैकेट ब्रैकेट करते थे सेव करेंगे अब चेक करते हैं यहां पर देखें इसी तरह से यहां पर भी एक ब्रैकेट में इस है तो आप यहां पर भी एक ब्रैकेट असाइन करते हैं तो इस तरह से यह आपके पास एल्स और यह आपके पास फंक्शन का ब्रैकेट compile करें compile हो गया compile होने के बाद execute करते हैं initially कितनी notes चाहिए हम कहते हैं जी 4 तो 9 notes के लिए value दें 10 20 30 40 तो 4 values आपके सामने हैं उसके बाद आप से कहा जा रहा है press 0 to display link list press 2 to insert a new node तो हम एक नई node insert करते हैं जो के last पे create होगी ठीक है value आप place करते हैं value में हम 50 लिखते हैं तो जैसे हम 50 लिखके enter करते हैं एक आपकी node भी बढ़ गई और आपके last जो link list create की है आपने उसके last में एक नई node adjust होगी means के 50 उसके next add हो गया है ठीक है इसी तरह मजीद आप verify करना चाहते हैं वाई प्रेस करें फिर option 2 और नई node के लिए value दें तो इस तरह से आप 60 value अगर place करते हैं यो कोई भी value आप place करेंगे तो एक note और add हो जाएगी उसमें ठीक है इस तरह से आप link list में और भी बहुत सारे आप operation perform कर सकते हैं जिस तरह से insertion at front, insertion at last, insertion in between after a specific node इसी तरह से deletion आप perform कर सकते हैं जिस तरह से simple link list में हमने perform की searching, sorting, मुख्लिप किसम के operations आप perform कर सकते हैं ठीक है तो hopefully आपको समझ आई होगी फिर भी अगर कोई question आओ तो आप comment में या next lecture में पूछ सकते हैं बहुत शुक्रिया अलाफिस